एनटीपीसी का एग्जाम चाहे जून हो या जुलाई हो, अब तो उंगलियों पे दिन गिने जा सकते हैं। ऐसे में या तो आपकी तैयारी संपूर्णता है तो फिर भी एक इंपॉर्टेंट सवालों को कैसे छोटे में किया जाए, फटाफट करें, वो एक बात होता है। और आप लोगों में से कुछ लोगों ने हैं जो अभी शुरुआत कर रहे हैं और काफी ज्यादा चिंतित हैं कि कैसे आप चीजों को संभालेंगे। तो देखिए, ये दोनों मुद्दे को लेके एक सोल्यूशन के साथ हमने आ, सारा ये तीन चैप्टर की संपूर्णता की बातों को चर्चा करते हुए सारे मैथों को मैंने किया हुआ है। तो इसके लिए थोड़ा सा समय लेके इसको सारे चीज को आपको देखना होगा, तो आपकी तैयारी कम से कम तीन चैप्टर पे हो जाती है। और इस तरह करके आने वाले दिनों में तीन तीन चैप्टर करके मैं संपूर्ण कोर्स को कर लेने की बात कर रहा हूं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। शुरू करने के पहले एक चीज को समझना है कि जैसे मेरे बहुत सारे वीडियोस हैं, तो देखिए मैं एनटीपीसी के लिए यहाँ पे दो वीडियो की मैं चर्चा कर रहा हूं। ये दो वीडियो में क्या-क्या है मैं बस दो मिनट के बाद आगे चर्चा करूंगा, लेकिन पहले जो है हमने जो तीन चैप्टर की बात की है उसमें देखिए औसत के हमने दो चैप्टर है और इसमें करीब करीब 24 से 25 वो सवाल हैं जो काफी इंपॉर्टेंट हैं और कैसे उसे चुटकी में बिना कुछ जाने भी कर सकते हैं। और उसमें सबसे बड़ी बात है, ये कोई जो है आपका कोई फार्मूला बेसिस नहीं है कि आपको बैठ के फार्मूला को याद करना होगा। देखिए इन सारे बातों का चर्चा मैं इसी वीडियो में करूंगा, तो बस आप मेरे साथ बने रहिए। अब दूसरी आते हैं, जैसे आपकी है औसत की प्रतिशत की बात आती है। हमने यहाँ ऊपर में दो वीडियो का चर्चा हम कर रहे हैं जिसमें औसत का चर्चा किया है। यहाँ पे देखिए दो वीडियो है, मैंने प्रतिशत पे भी किया हुआ है, मतलब केवल दो दो वीडियो की ही बात कर रहा हूं। और ये दो वीडियो में आपके पंद्रह से ज्यादा सवाल हैं जो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। और अभी जो लास्ट मोमेंट की तैयारी में आप तो सौ सौ सवाल नहीं कर सकते हैं, लेकिन जो इस एनटीपीसी के लिए जो काफी ज्यादा जरूरी है, और यहां तक कि उसको बेसिक से लेते हुए कि अगर आप में से कोई है कि आ, एकदम बेसिक भी गोल है तो वहां पर भी आप सब कोई कर सकें, इसके लिए कोशिश है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, फटाफट हम आगे बढ़ेंगे। तो फिर अब आते हैं तीसरे के ऊपर। तीसरा जो है लाभ और हानि की बात करते हैं। तो देखिए लाभ और हानि पे हमने तीन वीडियो पे यहाँ पे दिया हुआ है। तो पहले दो चैप्टर में मैंने दो दो वीडियो करके दिया, औसत का दो वीडियो की चर्चा की। आ, आप सोच रहे हैं ये वीडियो कहाँ मिलेंगे, बस धीरज रखिए, सब कुछ आपके आ, उंगली पे होगा। और लाभ और हानि के हमने तीन वीडियो है, क्योंकि लाभ और हानि के सवाल ज्यादा रहते हैं। और देखिए ये तीन चैप्टर को अगर करते हैं तो आपके एनटीपीसी में समझ लीजिए कि पांच से छह सवालों पे आपकी पकड़ बन जाती है और आप हर हाल में जवाब देने की अवस्था में आ जाते हैं। अब है कि ये सारे चीजों को कैसे करना है उसे जरा ध्यान से समझ लीजिए। तो सबसे पहला देखिए कि आपको जो है यहाँ पे जो मैं दिखा रहा हूँ, यहाँ पे देखिए कि हम इसके जो वीडियो को देख रहे हैं ये डिस्क्रिप्शंस का सिंबल है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं देखिए तो नीचे में यहाँ पे मेरे ऐप का Link दिया हुआ है। इस Link में जो है आप जो ये देख रहे हैं यहाँ पे ये केवल इन तीन चैप्टर्स के वीडियोस रखे हुए हैं और उसकी तैयारी कैसे करनी है, वीडियो में क्या क्या है, पहले चलिए उन पे चर्चा कर लेते हैं। तो आपको समझ में आ जाएगा कि जो मैं बोल रहा हूं उसकी सत्यता कहां तक है, क्योंकि आपका समय, अगर आप वीडियो देखने जाते हैं तो समय तो लगेगा, आपको सीखना भी है। तो फिर आप समय को देने के पहले ये तो जान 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 मैंने जान लीजिए कि आपके लिए कितना आवश्यक है ये। तो चलिए पहले कुछ उन बातों को चलते हैं। तो पहले देखिए कि मैंने जो बोला ना कि जो मैंने Link दिखाया आपको, उस Link पर जब क्लिक करेंगे, मैंने थोड़ा सा पहले मैं पीछे जाके और भी एक बार फिर से मैं दिखाना चाहूंगा आपको। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो तुरंत जो आप जो है यहाँ पे आके पहुंच जाते हैं। देखिए यहाँ पे आपको तीन अलग से चैप्टर ये आपको दिखेंगे। अब जैसे औसत के चैप्टर को आप पहले क्लिक करते हैं तो मैंने आपको औसत के दो वीडियो दिखाए थे। अब उस औसत के दो वीडियो में क्या क्या है, किस तरह के सवाल हैं, किस तरह उसका जवाब दिया गया है, कितने हल्के में फास्ट जवाब दिया गया है, और इस जवाब के लिए कोई भी चीज याद रखने की जरूरत नहीं है, उन चीजों को हम थोड़ा देख लेते हैं। तो लेकिन उसके पहले एक बात जरूर बताऊंगा कि आप सब्सक्राइब अगर नहीं किए, लाइक नहीं किए, शेयर बटन को नहीं दबाए हैं, बेल बटन को नहीं दबाए हैं, तो प्लीज उसे करें। और साथ साथ अपने जो भी दोस्त हैं जो तैयारी कर रहे हैं, जिनको आप हेल्प करना चाहते हैं, उसे भी अवश्य शेयर करें। तो चलिए पहला सवाल को देखते हैं। देखिए आप लोग भी करते हैं। एक क्रिकेट खिलाड़ी के 10 पारियों का औसत 32 था। खिलाड़ी अगली पारी में कितना रन बनाए कि उसकी औसत 4 अधिक हो जाए। तो देखो यहां पर क्या है यार, यहां पे पकड़ा क्या है, जैसे कोई फॉर्मूला इसमें नहीं लगाया हुआ है। आप देखो 4 रन 10 इनिंग्स खेलता है, ठीक है, तो आप 10 इनिंग्स को लिखते हैं या लिखो या नहीं लिखो आपकी मर्जी है। 4 रन अधिक हो जाए, 4 दस है चालीस, चालीस जोड़ दिया, और 32 में कितना रन ज्यादा होना चाहिए, 4 अधिक होना चाहिए, तो 32 के 4 36 हो गया, बस बराबर 76 रन की पारी खेलेगा। तो फिर वो सारी जो बातें हैं हो गया। तो फिर इतनी सी चीज है, तो आप इस तरह के सवाल को इस तरह अनूठे ढंग से अगर सॉल्व करना सीख लेते हैं तो अगर बेसिक आपकी कमजोर है उससे भी कुछ फर्क नहीं पड़ता है। देखो 14 छात्र और एक शिक्षिका, मतलब 14 और एक शिक्षिका कितना हो गया, पंद्रह परसेंट, पंद्रह हो गया है। और उसमें क्या होता है, औसत में एक वर्ष की कमी हो जाती है। तो पहले आपने क्या किया, पंद्रह है, एक वर्ष की कमी होता है तो पंद्रह और एक से गुणा किया पंद्रह। अब बोलता है कि यदि शिक्षिका की शिक्षिका की आयु हटा दी जाए तो हमने पंद्रह से एक हटा दिया तो चौदह हो गया। तो फिर बोलता है शिक्षिका की आयु कितनी होगी, तो पंद्रह और चौदह को जोड़ दिया उनतीस है। तो देखो यहाँ पर यह कैसे बना उस वीडियो में मैंने समझाया है, तो फिर एक आप समझते भी हैं और छोटे में आप समझ लीजिए, इतने में आपका हिसाब हो गया। अभी अब जल्दीबाजी में जब सीखना है, इस तरह के क्रियाओं को सीख लेते हैं तो आप हर हंड्रेड परसेंट सवाल को सही करते हैं। देखो इसमें इसमें कोई अंतर नहीं है। ये तो प्लेसमेंट कैसे होगा, जैसे कुछ सवालों को दो बार देख लेते हैं बात खत्म हो जाती है, भूल जाओ आपको बेसिक में कितना आया कितना नहीं आया। और इसमें तीसरा भी हम देख लेते हैं। चलो अब देखो, किसी स्कूल के दस शिक्षकों में से एक सेवानिवृत्त हो जाता है और औसत वायु में आयु में तीन वर्ष कम हो जाती है। तो देखो दस को तीन से हमने गुना कर दिया, क्या हुआ, तीस हुआ। और बोलते हैं पच्चीस वर्ष का एक नया शिक्षक आता है, पच्चीस को जोड़ दिया। तो फिर हमने बोला कि पुराना जो गया वह शिक्षक उसकी उम्र कितनी थी, हमने जोड़ के निकाल दिया पचपन। तो देखो यहां पर और ये क्रिया और ये क्रिया एक ही है, दोनों का एक ही है। ये भी ऑलमोस्ट ये यहाँ केवल जुड़ा है, मतलब यहाँ पे बत्तीस और चार जुड़ा है, यहाँ पंद्रह से एक घटा है। ये जो चीजें हैं ये बड़ा ही आसान है, इस तरह करके एवरेज के है। इसमें करीब करीब आपके चौदह से पंद्रह सवाल है जो बड़े इंपॉर्टेंट सवाल है, आपका औसत खत्म हो जाता है। उसी तरह अब आइए प्रतिशत की बात करते हैं। तो देखिएगा कि वही जहां पर आप इसको क्लिक करने पर मैंने जो बोला हुआ था कि आप जब डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करते हैं, इस वीडियो को खाली आपको पहले पीडीएफ नहीं भैया, वीडियो को आपको डाउनलोड करके रखना होगा, ठीक है ना। फिर आपको फिर जब इसको करते हैं, इसको जब क्लिक करेंगे तो आप यहां पे पहुंच जाएंगे वही चीज पे, तो फिर ये प्रतिशत आएगा, तो प्रतिशत को क्लिक करेंगे। और मैं फिर से एक बार दोहरा देना चाहता हूं कि अगर आप सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किए हैं या बेल बटन को नहीं दबाए हैं तो उसे जरूर करें और दूसरों के साथ शेयर अवश्य करें। अब देखिए प्रतिशत पे कैसे सॉल्व किया गया, जो दो हमने आपको दो वीडियो के बारे में बताया उस पर थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। तो देखिए प्रतिशत के पहले तो बेसिक जो है पचास प्रतिशत मतलब क्या, साठ प्रतिशत मतलब क्या, दस प्रतिशत वृद्धि मतलब क्या होता है, पच्चीस प्रतिशत लाभ मतलब क्या होता है, पच्चीस प्रतिशत हानि मतलब क्या होता है, जो बेसिक है। और इतने में बेसिक खत्म हो गया। तो इस वीडियो को सुनते हैं, ठीक से करते हैं तो आपकी प्रतिशत की बेसिक आपने सीख लिया, क्योंकि जितने भी सवाल अब हम करेंगे इसी पे बेस है, इसी पे बेस करके सारा चीज हो जाता है। चलिए देख लेते हैं थोड़ा सा। जैसे राहुल ने को 36% का अंक प्राप्त करने थे, 24% अंक मिला, 9 अंक से असफल हो गया, तो पूर्णांक कितना था, बड़ा कम कॉमन है। तो देखिए यहां पे इतने में जो सवाल है और इस सवाल को करने के लिए बेसिक की चर्चा हमने कर दिया है, तो ये इतने हल्केपन में हो जाता है। दूसरा सवाल को लेते हैं, जैसे रितेश अपना 30% घरेलू सामान पर, 25% शिक्षा पर, 15% अन्य मध्य पर, शेष 5250 की राशि है। तो देखो ये जो सारे मैथ होते हैं ये थोड़े से लंबे होते हैं, लेकिन हम इसे छोटे में भी कर सकते हैं। तो कैसे करते हैं, तो हमने यहाँ पे इसको दिखाया हुआ है, तो आप समझ सकते हैं। अब नेक्स्ट पे आते हैं। जैसे एक कंपनी ने अंकित मूल्य से 30% छूट पर खुदरा विक्रेता को सामान बेचता है और खुदरा विक्रेता इस सामान को फिर अंकित मूल्य पर बेचता है, तो खुदरा विक्रेता को उस कितना प्रतिशत लाभ होता है। हालांकि ये लाभ और हानि का सवाल है, लेकिन प्रतिशत में बेसिक को समझाने के लिए इस सवाल को दिया हुआ है। और इसका तो बड़ा सिंपल सा अपने तरीके जो है, जिसको हम ब्लॉक मेथड्स बोलते हैं, इसको हमने करके आपको दिखाया है। तो कहने का मतलब यही है कि जब आप इन चीजों को देख रहे हैं, समझ रहे हैं, आप समझते हैं कि अभी जो फटाफट की तैयारी जो होती है उसमें चीजें छोटा हो जाए, आपको चार बार रगड़ना पड़े तो लिखना कम पड़े और सारे इंपॉर्टेंट सवाल को कर लेते हैं। यही तो इस वक्त की जरूरी है ना। तो देखिए यहां से हम प्रतिशत के दो वीडियो हैं, उसमें भी 15-20 तरह के सवाल कर लेते हैं, तो जिससे हमारी क्या है कि दूसरी तैयारी हो जाती है। अब तीसरी तैयारी आ जाती है लाभ और हानि की। फिर से मैं बोलूंगा कि देखिए इसमें अगर आप सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किए हैं, बेल बटन को नहीं दबाए हैं, तो प्लीज इसे करें। ये अब इस मोमेंट पे इन चीजों की काफी जरूरत हो चुका है। तो चलिए अब जरा लाभ और हानि पे हमने कैसे किया उसे देखिए। और इसमें तो आप जानते हैं तीन तीन वीडियो है, क्यों? लाभ और हानि से बराबर दो सवाल निकलते हैं, तो इसके लिए मैंने ये दिया हुआ है। अब जरा देखिए, एक मशीन को 10% लाभ पर बेचा गया, अगर 80 रुपये कम में बेचा जाता तो उसको 10% का हानि हो जाता, तो मशीन का क्रय मूल्य कितना है? आप किसी भी सवाल को दीजिए, एक्स को लेकर करते हैं आप लोग, ये देखिए कितना सा है, बस इतने में हो गया। तो फिर आप समझ लीजिए कि इस तरह के सवाल जो हैं, जो अभी तक आप सीखे थे, इस विधि में सीखने में आपको 10 मिनट भी नहीं लगेंगे और ये बातें समझ में आ जाती है जब इस वीडियो को पूरा आप देखेंगे ये क्यों हुआ, इसके पीछे सारे लॉजिक आप सीख लेते हैं। दूसरे आप सवाल को देख लीजिए, एक दुकानदार प्रत्येक वस्तु पर 10% छूट देने का नाटक करता है, दिखावा करता है, जबकि वो प्रत्येक वस्तु के मूल्य में 20% का वृद्धि करता है, तो फिर उसके लाभ कितने प्रतिशत है? बस दोस्त इतने में तो हो गया, इतने में सवाल का जवाब हो गया।
तो फिर ये आपके लिए संजीवनी सुधा है लास्ट मोमेंट की तैयारी करने के लिए। मैं समझता हूं कि आप भी मेरी इस बात को मानेंगे। और तीसरा जो है, सेब के मूल्य पे 25% कमी होने पर 240 रुपए में किसी ग्राहक को 2 किलो सेब ज्यादा मिल जाता है, तो घटा हुआ किलो प्रति किलोग्राम दाम बताइए। तो देखो इसमें हम कुछ करते ही नहीं, हम ऑप्शन मेथड से करते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है ये ऑप्शन मेथड है, तो कहां किस तरह के मेथड लगेंगे। और देखिए ये केवल 3 घंटे में 3 चैप्टर सीख लेते हो यार, बेसिक अगर 100% जीरो रहे तो भी। इसके लिए ये देखो कोई एक वीडियो मैंने, ये सारे वीडियो मेरे पहले ही यूट्यूब में थे जो अब डिस्क्रिप्शन पे दिए गए हैं, मैंने सारा का चर्चा किया है, बस आपको सीख लेना है। और अगर आपके किसी दोस्त को आप हेल्प करना चाहते हैं उसे शेयर करना है। और इस तरह इस बार अगले 7 दिन के अंदर में पूरा का पूरा आप तैयारी कर ले। इसके लिए है, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल बटन को नहीं दबाया है तो वो करना है। तो बस मैं आप लोगों से यही गुजारिश करूंगा कि शुरुआत करो दोस्त। अगर आप सोचते रहोगे बेसिक this that तो अब वक्त निकल जाएगा, आप कुछ नहीं कर पाएंगे। बस शुरू हो जाइए। तो आप लोगों ने समय दिया, इसलिए आप सभी को मेरे को बहुत बहुत धन्यवाद। साथ ही साथ बोलूंगा दोस्त, सब्सक्राइब, सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना ना भूलें। बस आप हमें सब्सक्राइब करें, शेयर करें, बेल बटन को दबाएं और ये आपको फायदा देगा। तो दूसरे 3 चैप्टर इकट्ठे सीखने के लिए बस इंतजार करें। Okay then, bye bye, thank you, जय हिंद।